आखिर इन हार्मोन्स को रोकता कौन है? कौन सा हार्मोन है जो इनको रिलीज होने से रोकता है, जिसके कारण हमारे अंदर डिप्रेशन, एंजाइटी, बीमारियां बीस तरह की आती है, mobile की लत लग जाती है, ड्रिंक की लत लग जाती है, हम लोग क्यों उधर की साइड चल पड़ते हैं? मैं इस वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले आपको थोड़ा सा एक यहां पर mobile के बारे में जरूर बताऊंगा। बच्चों के अंदर mobile की लत है, mobile की लत लगी हुई है, ठीक है साहब, mobile की लत लगी हुई है। उस बच्चे का क्या टारगेट है कि मेरे को mobile लेना है, उसे क्या करना है, mobile लेने के लिए एक्शन करना है। वो भाग के जाएगा, एक्शन करेगा mobile लेने के लिए। और एक्शन के लिए कौन सा हार्मोन रेस्पॉन्सिबल है? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Vineet Sharma है, आप सभी लोगों का स्वागत है team 360 के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं कि आप कैसे एक सक्सेसफुल साइकोथेरेपिस्ट बनकर लाखों रुपए महीना आसानी से कमा सकते हैं, बल्कि न केवल पैसा कमा सकते हैं बल्कि लोगों की जिंदगी को भी ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। उन जिंदगी में उनकी खुशहालियां भर सकते हैं, उनकी बीमारियों को दूर कर सकते हैं, उन्हें डिप्रेशन, एंग्जाइटी सभी से बाहर निकाल सकते हैं। आप एक वर्बल कम्युनिकेशन treatment कर कर जबरदस्त कमाल कर सकते हैं। समाज में तो रियल कंट्रीब्यूशन आप देंगे, लेकिन साथ में एक सक्सेसफुल साइकोथेरेपिस्ट बन अपनी जिंदगी भी सुधार सकते हैं और लाखों रुपए महीना कमा सकते हैं। आज इस वीडियो के अंदर मैं उसी बारे में आपको बताऊंगा, लेकिन आज इस वीडियो में आपको साइकोथेरेपिस्ट कैसे बन सकते हैं उस विषय में मैं आपको न बताते हुए, क्योंकि साइकोथेरेपिस्ट आप कैसे बनेंगे, ट्रेनिंग कैसे मिलेगी, वो किसी और वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। लेकिन आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि आप एक सफल साइकोथेरेपिस्ट बनकर लोगों को कैसे हेल्प कर सकते हैं और इसका क्या स्कोप है, इसका क्या स्कोप है, तभी तो आप इस फील्ड में आगे बढ़ने की सोचेंगे। तो चलिए आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात कर लेते हैं। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके जीवन की, आपके जीवन की उन समस्याओं के बारे में बात करूंगा, उन इश्यूज के बारे में बात करूंगा जिन्हें आप लंबे टाइम से झेल रहे हैं। हो सकता है कि आपका बिजनेस ठीक से नहीं चल रहा है, हो सकता है कि आपके रिलेशन अच्छे नहीं है, स्वीट रिलेशनशिप नहीं है आपकी, हो सकता है आपका बिहेवियर अच्छा नहीं है, हो सकता है आपके पास में लोग तो बहुत सारे हैं लेकिन फिर भी आप अकेलेपन के शिकार हैं, बहुत अकेलापन आपको खाता है, जबकि आप एक समाज में रहते हैं, आपके इर्द गिर्द लोग हैं, उसके बाद भी आप अकेलेपन के शिकार हैं। आपको डिप्रेशन हो सकता है, आपको एंग्जाइटी हो सकती है, आपको टेंशन हो सकती है, आपको स्ट्रेस हो सकता है, आपको बीमारियां जल्दी पकड़ती हैं। कुछ ना कुछ कारण हो सकता है जिसके कारण आप परेशान हैं। आज इस वीडियो के अंदर मैं उन्हीं मुद्दों के ऊपर बात करूंगा कि आप इन सभी समस्याओं से दूर कैसे हट सकते हैं और एक सफल साइकोथेरेपिस्ट बनकर लोगों को कैसे दूर कर सकते हैं। मुद्दे की बात यह है। तो अब बनेंगे कैसे, क्या होगा उस बारे में हम अलग अगले वीडियो में बात करेंगे, लेकिन आज एक गंभीर समस्या के बारे में और बात करूंगा। लोगों में सुसाइड रेशियो बढ़ रहा है, बच्चों में, आप दूर कर सकते हैं उनका तनाव ताकि वो सुसाइड तक ना पहुंचे। बच्चों के अंदर mobile की जबरदस्त लत लगी हुई है, यानी आप देखेंगे अमेरिका में, ब्रिटेन में, आयरलैंड में mobile बैन कर दिए गए हैं, क्योंकि बच्चे डेढ़ सौ परसेंट स्ट्रेस में आ चुके हैं, क्योंकि पांच पांच घंटा mobile में लगे हुए हैं, खेल रहे हैं, रील देख रहे हैं, परेशान हो रखे हैं। तो उन समस्याओं से आप बच्चों को कैसे निजात दिला सकते हो, mobile से कैसे छुड़ा सकते हो? बच्चों के अंदर या किसी भी इंसान के अंदर बैड हैबिट्स है, स्मोकिंग की, ड्रिंकिंग की, पोर्न एडिक्शन है, कोई भी तरह की दिक्कत है, आप उन्हें दूर कर सकते हैं। स्कोप के बारे में बात करें जबरदस्त है, लेकिन ये सब होती क्यों है समस्याएं, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर ये समस्याएं होती क्यों है। दोस्तों, हमारे BRAIN के अंदर एक HAPPY HORMONE सीक्रेशन होता है। ध्यान से इस वीडियो को सुनिएगा, चाहे तो आप नोट्स बना लीजिए, क्योंकि मैं कहूंगा आप नोट्स बनाएं या इस वीडियो को बार बार देखें, आपको बार बार देखने की नीड होगी। मैं बता रहा हूं आपको बार बार देखना पड़ेगा, देखेंगे तो हर बार कुछ ना कुछ नया जानने को मिलेगा आपको। हमारे BRAIN के अंदर HAPPY HORMONE का सीक्रेशन होता है, उसी की वजह से सब कुछ खेल होता है। लेकिन आखिर ये HAPPY HORMONE होता क्या है, इसे कौन सीक्रेट करता है, इस HAPPY HORMONE को सीक्रेट करता है तो इसे रोकता कौन है? अगर ये बातें इतनी सही है तो फिर हमें क्या करना चाहिए? कहीं हम कुछ गलती तो नहीं कर रहे हैं? अगर हम कोई गलती कर रहे हैं तो क्या हम उसे ठीक कर सकते हैं? आज उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। लेकिन अक्सर लोग हमारे वीडियोस को देखने के बाद हमें फोन करके बोलते हैं, मेल करते हैं, मैसेजेस आते हैं, व्हाट्सएप पे आते हैं कि सर मेरी बीमारी ये बीमारी है, इसको दूर करने की कोई टेक्निक बताइए ना सर, सर हमारे को काउंसलिंग दीजिए ना सर, हमारे ये बीमारी है, हमारे माताजी के ये बीमारी है, हमारे रिलेटिव के वो बीमारी है, इसे दूर करने का कोई treatment बताइए जिसमें दवा ना लेना पड़े, और आप तो साइकोथेरेपिस्ट है सर, बताइए हम कैसे इस बीमारी को दूर कर सकते हैं। हमारे पास में बहुत सारे मेल वगैरह ये व्हाट्सएप मैसेज आते रहते हैं, क्योंकि हम यूट्यूब के ऊपर वीडियोस डालते हैं तो लोग देख के अप्रोच करते हैं। लेकिन जब अक्सर लोग हमें कहते हैं कि मेरे डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है, या मेरे टेंशन है, डिप्रेशन है, स्ट्रेस है, घुटनों में दर्द है, पेट खराब है, हार्ट की प्रॉब्लम है, डायबिटीज है या माइग्रेन की समस्या है, बीस तरह की बीमारियां जब लोग हमें बताते हैं तो मैं आपको कहना चाहूंगा दोस्तों, आप बीमारियां जब शेयर करते हैं तो आप बीमारी को सिम्टम्स हमें बता रहे हैं कि हमारे साथ में ऐसा हो रहा है, हमारे साथ में ऐसा हो रहा है। जब आप ये सिम्टम हमारे साथ में शेयर करते हैं तो मैं कहूंगा कि आप हमें ये बता रहे हैं कि एक पेड़ है जिसके ऊपर कांटे लगे हुए हैं और आप हमसे उन कांटों को हटाने की बात कर रहे हैं। जबकि मैं कहूंगा कि एक कीकर का पेड़ है, उसका स्वभाव कांटे पैदा करना है। आप कह रहे हैं वो कांटे हटा दो, कांटे नहीं हटेंगे। कीकर के पेड़ का स्वभाव है कि आज नहीं तो कल देगा तो कांटे। तो आपको क्या चीज चेंज करने की जरूरत है? आपको पेड़ का बीज ही चेंज करने की जरूरत है। पेड़ का अगर बीज चेंज हो जाएगा तो बीमारियां भी खत्म हो जाएगी। और उस बीज को मैं कहूंगा BRAIN केमिकल्स। हमारे BRAIN में जो केमिकल्स हैं उन्हें ये ब्रेन केमिकल्स के बारे में ध्यान से समझिएगा और मैं फिर पुनः कहूंगा कि आप इस वीडियो को दो तीन बार चार बार देखिएगा। आप इस वीडियो के चलते दौरान नोट्स बना लीजिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का है। अगर आप डीएमआईटी और मिडब्रेन की इंडस्ट्री में हैं तो वीडियो आपके लिए जबरदस्त है। और अगर आप एक साइकोथेरेपिस्ट बनना चाहते हैं, NLP के सर्टिफाइड प्रैक्टिशनर बनना चाहते हैं, NLP एंड आप कोई डिवाइन एम्पावरमेंट का सर्टिफाइड ट्रेनर बनकर सशक्त जबरदस्त तरीके से लोगों को हेल्प करना चाहते हैं और लाखों रुपए महीना कमाना चाहते हैं, तो वीडियो आप ही के लिए है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं कि आखिर वो ब्रेन केमिकल कौन से हैं जिसके इनबैलेंस होने की वजह से हम लोग बीमार पड़ते हैं, बीमारियां आती है और परेशानी में चल पड़ते हैं, इवन रिलेशनशिप भी हमारे उन्हीं की वजह से खराब होते हैं। तो ये हार्मोन जिसके बारे में बात बताऊंगा आपको, एक हार्मोन जिसे हम बोलेंगे डोज। इस हार्मोन के बारे में हम जानेंगे। देखिए ये होता है dopamine. ये dopamine हार्मोन क्या करता है? dopamine हार्मोन हमें एक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मैं शॉर्ट में लिखूंगा, ये एक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। एक्शन या हमारे टारगेट, हमारे गोल, हमें लक्ष्य पूरे करने के लिए हमारे लिए ये हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है। अब सुबह उठने का भी एक लक्ष्य हो सकता है, पैसे कमाने का भी लक्ष्य हो सकता है, कोई गोल अचीव करने का भी लक्ष्य हो सकता है, एग्जाम में नंबर ज्यादा लाने का लक्ष्य हो सकता है, हेल्थ अच्छी रखने के लिए अच्छा लक्ष्य हो सकता है। तो कोई ना कोई लक्ष्य पूरे करने के लिए यह हार्मोन हमारे को मोटिवेट करता है और यह एक्शन लेने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। लेकिन एक दूसरा हार्मोन होता है जिसे हम बोलते हैं oxytosin. oxytosin ये जो हार्मोन होता है इसे हम लव हार्मोन भी बोल सकते हैं। ये लव हार्मोन भी होता है, लव हार्मोन कहा जा सकता है। अगर ये आपका इनबैलेंस और गड़बड़ हुआ हुआ है तो आपके रिलेशनशिप अच्छे नहीं होंगे, आपकी मनोदशा खराब होगी, आप में भावनाएं नहीं होगी, आप दूसरों की भावनाओं को समझ नहीं पाएंगे और दूसरों से रिलेशनशिप आपकी अच्छी नहीं होगी और हमेशा अकेलेपन के शिकार रहने वाले हैं अगर आपका ये हार्मोन सही नहीं है तो। हालांकि मैं अभी आपको इन हार्मोन्स के बारे में बता रहा हूं कि ब्रेन के केमिकल्स कैसे गड़बड़ करते हैं, लेकिन फिर भी मैं इन्हें सही करने का भी बताऊंगा। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ की जानकारी और दूं कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए इस वीडियो को शॉर्ट रखेंगे और इस वीडियो के दो पार्ट होंगे। पहले पार्ट में भी हम बात कर रहे हैं, सेकंड पार्ट में दूसरे और इसके आगे कंटिन्यू में बात करेंगे। लेकिन पहले हम लोग जानते हैं इसके बारे में। एक होता है serotonin. ये जो हार्मोन होता है serotonin, ये हमारी खुशी के लिए है, ये हमारी कहना चाहिए ये मूड एनहांसर है, ये मूड एनहांसर है। ये हमारे मूड को ठीक करने के लिए, मूड को सही रखने के लिए जिम्मेदार है। ये हम कब अनहैप्पी हो जाते हैं, हैप्पी हो जाते हैं, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है serotonin हार्मोन। लेकिन मैं कहूंगा कि आप इसे लापरवाही के अंदर खराब कर देते हैं। आप कहेंगे कैसे? अरे साहब, आपका एक एक थॉट इसे बर्बाद करने के लिए पर्याप्त है। एक एक थॉट इसे पर्याप्त है, बर्बाद करने के लिए पर्याप्त है। तो इसे हम कैसे सही कर सकते हैं इसके बारे में बात करेंगे। एक हार्मोन होता है जिसे बोलते हैं हम एंडोर्फिन।
एंडोर्फिन हार्मोन है हमारी वेलनेस के लिए, ये वेलनेस के लिए, और इसी को, इसी एंडोर्फिन को एनाल्जेसिक भी बोलते हैं। ये एनाल्जेसिक के नाम पे बोला जाता है, जिसे हम पेन किलर भी बोल सकते हैं, पेन किलर भी बोल सकते हैं, एनाल्जेसिक बोल सकते हैं। जब हमारे शरीर में कहीं डिप्रेशन, एंग्जाइटी, कोई बीमारी या दर्द या कुछ भी आता है तो हमारी बॉडी में क्या होने लगता है, एंडोर्फिन हार्मोन्स तो हमारी हेल्प करता है, हमारी बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन होने लगती है, सूजन वगैरह आने लगेगी, समस्या होगी, तो ये एंटी एंडोर्फिन यानी एंटी इन्फ्लामेशन के लिए काम करेगा ये। तो ये जितने आप हार्मोन्स देख रहे हैं ये DOSE Hormone, अगर इसमें इम्बैलेंस है ना मामला, तो आपकी लाइफ में समस्याएं समस्याएं मिलेगी हर तरीके से। बिजनेस भी अच्छा नहीं चलेगा, काम करने में मन नहीं लगेगा, बुक पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं है, दस दिन हो गए काम पे नहीं जा रहे हैं, मन नहीं कर रहा, परिवार वालों से रिलेशन अच्छे नहीं है, है ना, और mobile की लत लगी हुई है बच्चों को, खुद mobile के अंदर टाइम पास कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं, जीवन में कोई लक्ष्य नहीं है, आगे बढ़ने के लिए एक्शन लेने की तमन्ना नहीं है, जोश नहीं है, स्फूर्ति नहीं है, ऊर्जा नहीं है, ढीले ढाले सुस्ती में पड़े हुए हैं, कुछ नहीं कर रहे। हमारे इवन हमारे अंदर ये सूझ नहीं पड़ रही कि हमें करना क्या चाहिए, इन हार्मोन के इंबैलेंस के कारण हो रहा है सब। अब इन हार्मोन को बैलेंस कैसे करें, क्या किया जाए, उस विषय में हम आगे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि हमारा BRAIN रिलीज कर रहा है हार्मोन, जिसके बारे में बताया कि होता क्या हार्मोन, वो मैंने बताया ये होते हैं। रिलीज कौन कर रहा है, BRAIN कर रहा है, लेकिन इन्हें रोक कौन रहा है, रोकता भी है कोई ना कोई, जो रोकता है उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, लेकिन अभी कुछ और बातों के बारे में बात कर लेते हैं। इवन मैं आपको ये कहूंगा कि अगर ये हार्मोन हमारे इम्बैलेंस है ना, तो सारी बीमारियां यहीं से पनपती है। जैसे बच्चों में हाइट कम होना, बौनापन इन्हीं हार्मोन्स की देन है। बच्चों के अंदर mobile की लत लगना इन्हीं हार्मोन्स की देन है। हमारा इवन पेट खराब होना भी, पेट की बीमारियां होना, किडनी से रिलेटेड बीमारी होना, लीवर का खराब होना, सब इसी की वजह से। यानी हमारे में डिप्रेशन आना, एंग्जाइटी आना, स्ट्रेस होना, टेंशन होना, और भी कई तरह की समस्याएं दिमाग से रिलेटेड होना, साइकोसोमेटिक डिजीज होना, सब इस हार्मोन की वजह से। इसका इंबैलेंस होगा, सब गड़बड़ हो जाएगी। एक हार्मोन और होता है जिसे हम कोर्टिसोल बोलते हैं, जिसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा, लेकिन अभी फिलहाल में मैं आपको इसके बारे में जानकारी दे रहा हूं। अब मैं आपको एक जबरदस्त एग्जांपल से समझाता हूं कि एक्चुअल में वर्तमान में जो हम देखते हैं वो हो क्या रहा है। देखिए हमारे सामने इन हार्मोन्स का तो इंबैलेंस है, जिन हार्मोन्स को हम लोग भुलाए बैठे हैं इन पे तो हमारा ध्यान जाता ही नहीं है, इन हार्मोन्स पे हम लोग ध्यान नहीं देते हैं। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल से बताता हूं। मान लीजिए किसी इंसान को, मान लीजिए किसी भी इंसान को थकान महसूस हो रही है। आप भी जरा सोचिएगा, अपना दिमाग लगाइएगा कि मान लेते हैं आपको कोई थकान महसूस हो रही है, आपको थकान है, आपको थकान महसूस हो रही है, हो रही है साहब, मतलब एग्जाम्पल के लिए हो रही है, थकान महसूस हो रही है, तो आप सबसे पहले क्या करोगे? आपको किसी ने सजेशन दिया कि यार तुम कोई टॉनिक ले लो, तो आप क्या करोगे? टॉनिक ले लोगे। टॉनिक कौन सा लोगे ताकि आपकी थकान दूर हो जाए? आप कोई मल्टीविटामिन टाइप का टॉनिक ले लोगे जिससे कि आपको थकान दूर हो जाए। लेकिन मैं यहां पर एक जबरदस्त बात आपको बता देना चाहता हूं कि अभी फिलहाल के अंदर मैं एक बुक पढ़ रहा हूं, जिस बुक के अंदर एक लाइन मैंने पढ़ी जिससे कि मेरी आंखें खुली रह गई, और जिस बुक की बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, जिस बुक को जिन्होंने लिखा है वो भी एक मेडिकल डॉक्टर है, जिन्होंने एक शानदार बात बताई है जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूं, जो वर्तमान में यही चीजें देखने को मिलती है जिसकी वजह से समस्याएं हैं। अरे इन हार्मोन पे तो हमारा ध्यान जाना दूर की बात है, पहले मैं आपको इस एग्जाम्पल से बताऊंगा, वही आपको चीज समझ में आ जाएगी कि ऐसी समस्याओं के कारण हमें बीमारियां विकराल रूप के कारण हमारे अंदर घुस रही है। देखिए कैसे थकान हुई तो हमने क्या लिया, टॉनिक, टॉनिक लिया, हमारी थकान कुछ समय के लिए दूर हो गई, ठीक है। लेकिन ये थकान का कारण, थकान का कारण लीवर भी तो हो सकता था। लीवर में कुछ फंक्शन ठीक से नहीं हो रहे तो थकान होती है, ठीक है साहब। और किडनी से रिलेटेड किडनी की समस्या हो सकती थी, कुछ ना कुछ हो सकता था, क्या पता किडनी की समस्या की वजह से थकान आ रही है। और चलते हैं, कोई ब्लड में इन्फेक्शन, उसकी वजह से कुछ समस्या हो सकती थी, थकान हो रही है। क्या पता हमारा खाना जो है वो ढंग से पचा नहीं, डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक नहीं है, एंजाइम्स प्रॉपर नहीं निकले जिसके कारण हमें थकान आ रही है। इन सब चीजों के ऊपर हमारा ध्यान नहीं गया, हमारा ध्यान इन सब चीजों पे नहीं गया, हमारा ध्यान गया सीधा इसके ऊपर जो कि एक सहज और आसान काम है। हमारा ध्यान इन पे भी नहीं गया, हमारा ध्यान इन पर भी नहीं गया, हमारा ध्यान गया इधर, टॉनिक ले लो फटाक से और काम खत्म। थकान का मेन कारण हमने नहीं पकड़ा, हमने पकड़ा ये टॉनिक। अब टॉनिक पकड़ने से समस्या क्या हुई? एक बहुत ही जबरदस्त समस्या होती है, वो ये कि टॉनिक अगर लिया आपने तो ये आपकी थकान को दूर करेगा, लेकिन ये थकान को दूर कैसे करेगा? ये थकान को दूर करेगा ऐसे कि आपकी बॉडी के अंदर जो सिम्टम आया थकान का, जो बॉडी ने आपको ये बताया कि मैं थक रही हूं, उस थकान वाली संवेदनाओं को ये खत्म कर देगा, ये संवेदनाओं को खत्म कर देगा। संवेदनाओं, ये संवेदनाओं को, ये संवेदनाओं को खत्म कर देगा, रोक देगा। अब रोक देगा जब संवेदनाओं को तो समस्या क्या होगी कि हमें पता नहीं लगेगा कि हमें थकान हो रही है कि नहीं, तो कुछ टाइम के लिए हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये बार बार करेंगे ऐसा, तो क्या होगा कि हमें इन सब चीजों के बारे में पता नहीं था, हमें इन सब चीजों के बारे में नहीं पता था, और हमने हमारी संवेदनाओं को क्या कर दिया, नम कर दिया। ये हो गई नम।
ये हो गई, क्या बोलना चाहिए, सुस्त, सुन्न बोलना चाहिए, ये हो गई सुन्न, ये हो गई नम, ये हो गई सुन हो गई संवेदनाएं, शांत हो गई। अब जब नेक्स्ट टाइम दोबारा कभी थकान होगी तो शायद ही आपको संवेदनाएं एहसास कराने लगेंगी, बहुत कम बहुत एहसास होने लगेगा, क्योंकि हमने टॉनिक लेके इन संवेदनाओं को दबाना चालू कर दिया। जब ये दबने लगी तो समस्या आने लगी। आप भी जनरली सुनते होंगे कि जब पेन होता है तो फटाक से कोई भी व्यक्ति पेन किलर ले लेता है, तो जो दर्द सहन करने की, बॉडी के अंदर जो दर्द सहन करने की क्षमता थी ना, वो कम होने लग जाती है। ये समस्या है। तो हमारा ध्यान इन सब चीज़ों पर नहीं गया, नहीं जाने की वजह से समस्याएं पैदा होती है। अब जब इन समस्याओं पर ध्यान नहीं जा रहा है तो फिर क्या किया जाए? तो किया ये जाए कि ध्यान दिया जाए। अब हम इस वीडियो के अंदर इतने ही बारे में भी बात करेंगे और मैं कहूंगा इस वीडियो को पुनः दोबारा देखिएगा। मेरा उद्देश्य है आपको अच्छी तरीके से एक एक चीज़ क्लियर कर देना, इसलिए मैं वीडियो को लेंदी ना करते हुए शॉर्ट के अंदर चीज़ समझा रहा हूं। आपका भी समय कीमती है। पहले इतनी चीज़ों को आपने समझा, अब हम नेक्स्ट पार्ट में वीडियो में समझेंगे कि आखिर इन हार्मोन्स को रोकता कौन है, कौन सा हार्मोन है जो इनको रिलीज होने से रोकता है, जिसके कारण हमारे अंदर डिप्रेशन, एंग्जाइटी, बीमारियां भी इस तरह की आती है, mobile की लत लग जाती है, ड्रिंक की लत लग जाती है, हम लोग क्यों उधर की साइड चल पड़ते हैं। मैं इस वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले आपको थोड़ा सा एक यहां पर mobile के बारे में जरूर बताऊंगा। बच्चों के अंदर mobile की लत है, mobile की लत लगी हुई है, ठीक है साहब, mobile की लत लगी हुई है, उस बच्चे का क्या टारगेट है कि मेरे को mobile लेना है, उसे क्या करना है, mobile लेने के लिए एक्शन करना है। वो भाग के जाएगा, एक्शन करेगा mobile लेने के लिए। और एक्शन के लिए कौन सा हार्मोन रेस्पॉन्सिबल है? एक्शन के लिए हमारा ये, ठीक है, जो मैंने अभी आपको बताया, ये हमारा हार्मोन जो है कौन सा है, dopamine, ठीक है। ये रेस्पॉन्सिबल है किसके लिए, एक्शन लेने के लिए। बच्चे के अंदर dopamine का जैसे ही इंक्रीज ज्यादा होता है, इसका सीक्रेशन बहुत ज्यादा होने लगता है, जितना नहीं होना चाहिए उतना सीक्रेशन होता है, तो बच्चा तुरंत एक्शन लेता है और तुरंत इस चीज को पकड़ता है mobile को। आप गूगल पे भी जाके चेक कर सकते हैं कि mobile के एडिक्शन में, mobile की लत लगने के कारण बच्चे में सबसे ज्यादा इस हार्मोन का सीक्रेशन होता है। लेकिन ये हार्मोन जितना तेजी से ऊपर बढ़ता है, जितना तेजी से बढ़ता है, क्योंकि ये टेम्परेरी है, ये अस्थायी है, ये परमानेंट नहीं है, इसलिए जितना तेजी से ऊपर बढ़ता है उतना नुकसान करता है, और नुकसान करने की वजह से बच्चों के अंदर mobile की लत छूटती नहीं है। और हम बच्चे को mobile छीनते हैं, खाना खाते समय छीनते हैं। अब खाना खाते समय का आप खुद ही देखिए, mobile देख रहा है, खाना खाते समय दूसरे हार्मोन सीक्रेशन हो रहे हैं, वो भी प्रॉपर बच्चा उस पर ध्यान नहीं दे रहा है, तो खाना शरीर को लग नहीं रहा है, तो बच्चे एकदम पतले दुबले बीमार जैसे होते जा रहे हैं, क्योंकि समस्याएं इसके कारण। अब हमें अगर इन हार्मोन्स को बैलेंस कर लिया जाए तो mobile की लत तो अपने आप छूट जाएगी ना साहब। इसको बढ़ने क्यों दिया जा रहा है इतना?
इसको बैलेंस कर लिया जाए, जब इसको बैलेंस कर लिया जाएगा तो ये mobile या दूसरे एडिक्शंस की तरफ बच्चे का ध्यान अट्रैक्ट नहीं होगा। तो इन्हें कैसे बैलेंस करेंगे उसके बारे में हम जानेंगे। आज के लिए वीडियो के अंदर इतना ही। पहले इस वीडियो को ध्यान से समझिए, नोट्स बनाइए, सीखिए, उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर और आगे बात करेंगे। आप सब लोगों ने इतने ध्यान से सुना उसके लिए थैंक यू वेरी मच। दोबारा मुलाकात करते हैं नेक्स्ट वीडियो के, इसी वीडियो के नेक्स्ट पार्ट के अंदर। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कुछ कमेंट करके बताना चाहें तो प्लीज आप पूछ सकते हैं, बता सकते हैं। Thank you very much.